असलामें दोस्तों इस वक्त हमारे पास मौजोद है रहात कादमे साहब पाकिस्तान का बड़ा नाम और इनसे हम भादचीत करेंगे और इनकी हम तपित मौलूम करेंगे और यह आज किया कर रहे हैं क्या मुसर्फ जाते हैं तो चलिए इनसे मुलाकात करते हैं अगर हम करते हैं अगर हम करते हैं आप को अज़ियन अदाकारों से तो आप दो हो हुआ काम बहुत अच्छा था उस दोर के अदर जोंड़ा देखते हैं पाकिस्तान की तारिक के बहत्रीन ड्रामे अगों बनाए है तो अभी आपकी तबिएत कैसी है मैं ठीज हूँ इस उमर में जितना हो सकता हूँ उतना हूँ बिलकुल अल्द ताला आपको सहत उत्रोस्ती दे और आप अपने पिछने टेरियर के बारे में क्या फर्माएगी कौन सा अच्छा होता है तो हमेशे अच्छा होता है तो उस अच्छा होता है तो उस जमाने में जो अपने देल से काम करते हैं कोई पैसे के लिए नहीं करता था पैसे तो मिलते ही नहीं थे पीटी नहीं देल करते है तो पैसे तो मिलते ही नहीं थे पीटी नहीं देल करता है तो पैसे तो मिलते ही नह काम होता था इसलिए बेड़ था इसलिए कोई आपके पहें कि ये कौन सा फेवरेट है जाए इसलिए को हर काम जो किया वह देल से किया बरना नहीं किया चोड़ दिया बिल्कुल मौही नक्तर के बारे में दोलाव सर्थ नहाइत उंदा दज्जे के नकाल था ऐसी ऐसी मैं सिर्फ ये बताता चलूँ आपको कि मैं क्या करा हूँ मैं इस वक्त है एक अधारा है क्यो पाकिस्तान में पहली बार बना है इसका नाम है NAPA National Academy of Performing Arts ठीक ये इदारा पहना अधारा है पाकिस्तान में जो मौसीपी सिखाता है और अधरकारी का पंच सिखाता है किल्म समझते से माशादी तीन साल का कोड़ता है और मौसीपी पचास साल का बलकुर आप अधर सीखना चाहे तो यहां आपको शीखना है और सीखने है जिया मौयदीन साब जहाँ उसके चैर्मन है मैं वहां पर सदर हूँ ठीटर आर्ट्स के डिपार्टमेंट मैं उस सब अधर्ण और जब्द जो है वहां का वो उस हवाले से मेरे जिमने है तो आप लोग बहुत अच्छा और बहुत बड़ा काम कर रहे है पाकिस्तान में इस ता कि कोई अकैडमी नहीं पी जाते है और यह पहली है यह इसके उपर आपने स्टेंड लिया थैंक यू सर बहुत श